शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें यह आप क्या करें हमने अभी तो पैकिंग की थी वाट पैकिंग यह सब साडी सलवार कमीज यह सब आप बाहर नहीं पहनेंगे तो हम क्या पहनेंगे अरे अपनी डिजाइनर कलेक्शन को भी थोड़ी हवा लगने देगी यह जीन्स यह टॉप्स यह सब पैक करो लेकिन राज यह सब हम मैं जाता हूँ अब आप कहेंगे के राज यह सब आप कहां पहनते हैं अरे मुझे भी तो देखने दो के इन ड्रेसेज में मेरी राने कितनी होट लगती है नहीं हम यह सब नहीं पहनेंगे तुम्हें यह सब पहनना होगा यह जहापना का ओनर है हम जहापना का हुकम क्यों मानेंगे हम तो अपने पतीदेव का हुकम है कि रानी बेटा पैकिंग हो गई सीपी में मोती सी, मंदिर में जोती सी, चंदन की खुशुवू बसी है सांसों में, वो रहने वाली महलों की हो में, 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 ह अपने पतीदेव का गॉटे मालेंगे, ना? ओ, तु ठीक है? यह तुम्हारे पतीदेव का हुखम है कि... राने बेटा! पैकिंग हो गई! छी पापा, अल्मॉस्ट हो गई है! यह भी रख ले! बेटा, यह बेट दर्ग की दवा है, इसे रख ले! यह बहार जा रहे हो, खाना पिना तो बहार हो गई, और पेट! पापा, इसकी क्या जरूरत है? तु चुप रहे! याद है, जब हम लोग देवगर गहे थे, तो तेरा यह तीन-तीन भार पेट कराब हुआ था! तु जब दवायों की जरूरत पड़ी थे, यह रख लेते हैं! ओ, हम इसे रख लेते हैं! इन में तीन भारा है? ची पापा! इन दवायों की कोई जरूरत भी थे, हाथ उपे कह रह थे के... राणी बेटा, यह, यह कंबल लख लो! बाहर की मोसम का ठीक नहीं, कब ठंड लग जा थे? पापा, यह क्या है? क्या? भूल गया? नासिक ने इसे ठंड लग गी थी एक भी करम कप्ला नहीं था अभी दवाई, अभी कंबल आचुका अब दिल की बारी राणी बेटा यह तेल यह तेल रख ले बिटा यह तेल क्यों? आप आप राणी यह जरूर रख लेना अगर वहाँ पर तुम्हें मोच आगी तो यह काम आएगा और पापा आप प्लीस सीडियों से उपर नीचे मत करिये क्यूंकि अगर आपके पैर में मोच आगी तो यह तेल आप ही के पास रहेगा तुझुपकर देखो बेटा टाइप बंद रखना क्या हुआ जब हम लोग एक बार अजमेर गए थे तो धकन कुला रह गया और पूरा थेल साड़ी पे तेरी फिटलर मैड़म ने कितना चिलाया भाप रे बाप इस अखले इसे समभल के मैं जरा टॉट लेकर नहीं पापा उसकी कोई जरुवत नहीं है आप क्यू अपने आपको ताका रहे है जाके आराम करिये ना हमें जो लेना होगा हम ले लेंगे बड़ी फिक्र है इसे मेरी पापा का बस जले तो घर में जो भी सामान है सब बांध कर दे दे रानी जाने से पहले मैं कुछ बाते क्लेर करना चाहता हूँ कैसी बाते यही के वहाँ जाकर अगर तुम अपनी भेहनों के साथ इतना खोगे के में ले वक्त नहीं मिला तो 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 मैं तुम्हे गोदी में उठाकर कमरे में ले जाओंगा अब भी इतने टाइम बार हम अपनी बहनों से मिलेंगे तो जाहिर है कि आपके लिए तो वक्त नहीं निकाल पाएंगे मुझे नहीं पता ये मारा हनीमून है भई अब इकने सारे लोगों के बीच हम प्रॉमिस नहीं करते ठीक है तो कोई तरकीब निकालते हैं हाँ अगर तो मैं तुम्हे कुछ इशारे करूँ जैसे खास हूँ सा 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 रिगन सारी तो समझ दिलना के मैं तुम्हे अपने पास बुलाओ और अगर मैं यू बालों में हाथ फेरूं तो रानी आई ममी अभी आते आई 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 हाँ शेकर एक अच्छी खाबर है तुम्हे इंट्रूबगे चले जाना मेरी उनसे बात हो गई है यार कल तो मैवा नहीं चापाऊंगा नहीं चापाऊगा लेकिन क्यों यार आइचली मैं रानी और उसकी फैमिली सारे आट ओफ टाउन जा रहे है और रानी की बेहनों ने प्रोग्रम बनाए रानी बहुत खुश है और इस वक्त मैं उसे नहीं नौकरी की बात नहीं बताना चाहता मैं उसकी खुशिया नहीं बर्बात करना चाहता लेकिन राज तेरे पास पैसे है दो डाई हजार उपे है मेरे पास उसी मेरा आनी की खुशिय को पूरा करने की कोशिश करूँगा वो बैचारी वेसे भी कहा कुछ ज्यादा मांगती है लेकिन नौकरी की तलाश अब मैं वापस आने के बात ही करूँगा ओके अरे नौकरी गई है ना जान तो नहीं चली गई इसमें गवरानी की क्या बात है तेरे जैसे लाइक नड़के को फॉस्ट लास नौकरी मिलेगी बस तो अभी रानी के साथ घूम ले जा वापस आएगा ना तो तेरे लिए फॉस्ट लास की नौकरी इंतजार करेगी बेटा को सकता है तेरे ये नौकरी छेने ही गई इसलिए कि शायद इससे बहुतर नौकरी मिल जाए पापा लेकिन रानी को नहीं बेटा रानी को कुछ बद बता जा तुने अच्छा किया जो रानी को नहीं बताया अभी तू खुशी-खुशी खुमने जा तू वापस आ फिर अच्छा ठेर मैं मैं भी आ तुम कि अच्छा ए वापस आ फिर तुम इना कि एच्छा कि अच्छा ऑक्छा यापस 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 और जिल्रेश था लितется विसले में वो लेदे वोज़ को। यह रख ले, पर पर कुछ नहीं, मैंने का रख ले तो रख ले, अरे बाप हु तेरा और सुन, मैंने जो सब सामान दिया था, वो सब तो तुने निकाल दिया, लेकिन इससे, नए, और मैंने जो तुझे यह सब दिया है, जब तुझे इससे भी मुच्छी तनकाव वाली नौकरी मिलेगी न, तब तुस्ते वापस लूँगा, और क्यों न लू, बाप हु तेरा साराणी के साथ, सम्जा, हाँ, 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 हाँ हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ है हुआ है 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 क्या है अर्थी क्या है क्या है हुआ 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 हुआ है हुआ है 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 हुआ हुआ है हुआ है हम है करते हैं अच्छा अब समझा बिगो जाने का आइडिया तुम्हारे दिमाग में राज और आनी की वजे साय ये किडा इसी वजे साय ने इस मेरे दिल की बाद है क्यों मुझे खुश रहने का अधिकार नहीं है बोलो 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 प्लीज बोलो बोलो कि अब सच को बो बढ़ी तो मुझे भी लगा था सुंकर की राज और नी भूमने जा रहे पुक लेकर माभी चेग कहरे थी अभी रानी जेल से माज और बोश तो बोश तो बहुत हो गया तुम्हारा ये जेल का पुरान तुम्हारा और तुम्हारी माँ का मैं पूचती हूँ जरना मुझे बताओ, ऐसा कॉनसा मुणा तीर मार लिया उसने, तो सब उसकी तारीफ कर रहे है सनवली को बचाने के लिए सिर्फ जूट बोला है न, अपनी जुबान बन रखी है न, देखो, मुझे बताओ, ने मुझे बताओ तो, अगर मुझे ये बात पता होती, तो मैं भी अपनी जबान चुपनी रखती, ने मतलब मैं भी अपने भावी होने का फर्स अदा करती या बोलो न, तुम बोलो जब देखो जो देखो रानी की तारीफ पता रहता है, और मैं जो किन रात इस गढ़ मैं सड़ती रहती हो, अगरमी में, वो किसी को कुछ ने ने देखाई ता, मतलब हर रोज सुबे, आती, आती, जा ड़ती कपड़े दो, अरे रानी पिटा, बड़ आती, राने के लिए ठंडा दूर लेके या, आती, खाना बना, भूख लगे, रानी बेटा, थक गई होगी न, जा बेटो जा, कहीं घूम के आना, बात, रानी घूमने जाएगी और आती घर में सट्की रहेगी, पिस्ती रहेगी, किसी को कुछ पड़ी निये मेरे बार में, किसी को कुछ क्यों पड़ी होगी मेरे बार में, जब मेरे पथी को ही नहीं पड़ी हो, अरे सब देखा, देख ही रही हूँ, जब तुम्हे बेरे मार में कुछ पड़ी ने, कोई और क्यों सोचेगा मेरे बार में, तुम्हें प्रमोशन मिले, या ना, बस, मैं यू ही पिस जर से मुझा लेगा बस हो गया कोई मेरे मारा पे नहीं सोचता छाए कर दिखने कर दो कर दो कर दो कर दो दो कि दूरियां खतम हुई फासिले से मट गए कितना खुशनुमा है सिलसिला कितने हम करें कैसे आ गए दिल को कुछ चता ही ना चला चाहे जितना लंबा सफर चाहे जितने मुश्किल दगर दूंगे साथ तेरा नई सदा इतने हम करीब कैसे आ गए दिल को कुछ प्ता ही ना चला अरे एक पुनी रेक पुनी चलो भाई हम सब अंधाक शिरी खेलते हैं अरे जिजो बोलो तो जिए ने कुछ जिजो कमोन अमी एंधाक शिरी खेलेंगे चलो शुरो जाओ मितल बहने हम मितल बहने क्या कहने भई क्या कहने संगत इनकी क्या कहने हम मितल बहने मितल बहने हम मितल बहने हम मितल बहने क्या कहने क्या क्या प्रुब बहने क्या क्या प्रुब क्या क्या प्रुब प्रुब क्या प्रुब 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 आईये जी आईये देखे कितना प्रुब नजारा इसंट इड़ वहाँ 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 यह जगह यह कैसी जगह अरे पुरित बाभू कम आँ अब यह मत कही कि यह जगह आपको पसंदनी आई हाँ अरे देखे तो सही कि थंडी थंडी ताजी ताजी हवा है अरे शेहर में तो एर कंडिशन कमरे में भी दंगुटता है कमान नचीके जीजू मैं यहाँ नहीं रह सकता और फिर मुझे समझ में नहीं रह है कि एक आदमी के वज़े हम लोग सब क्यूं कॉम्परमाइज करें नमर भी है एक मिनिट अरे फाइव सार में तो आप हमेशा ही रहते हैं यह चुटी सरा हम लोगं के साथ यहाँ कॉटेज में भी एंजॉय कीजे और गारेंटी जिंदगी अपर याद जखेंगा आप यह पिक्निक अरे इतना मजा करेंगे हम लोग ओके जेजू अगर आप इंसिस्ट कर रहे हैं तो फाइन चला लेंगे अब एक दू दिन की बात है चलो इस बहाने यह भी पता चल जाएगा के मिडल क्लास लाइफ खुती कैसी है कर लो इस बहाने तो कर रहे है झार्फ और सिर्दक डिकल समय हाद है करता दो